Hello and welcome once again in another session of Accountancy. So guys, मुझे उमीद है कि अभी तक जितना मैंने आपको ये basic accounting के concept के बारे में समझाया है, पढ़ाया है, वो आपको जरूर समझ में आया होगा. आज का जो हमारा session रहेगा, उसमें हम बहुत ही आसान से दो topics discuss करेंगे. One is advantages or uses of accounting and another one will be limitations of accounting. तो अब अगर हम advantages की बात करें, यानि की accounting के क्या-क्या फाइदे हैं, क्या-क्या गुण हैं, तो कौन-कौन से points इसमें cover होगे. मिलते-जुलते points हैं, जैसा हमने meaning समझा है, function समझें हैं, तो बिलकुल उसी के साथ मिलते-जुलते इसके कुछ points होगे. एकाउंटिंग offers the following advantages, first one is helpful in the management of business, देखो business को properly manage करने के लिए, हमने देखा था ना, कि एक branch of accounting थी, जिसे हम management accounting बूलते हैं, तो management accounting में management को various decision करने के लिए, future से related to various policies बनाने के लिए, accounting information की ज़रूरत पड़ती हैं, ठीक हैं? तो यहाँ पर यही इसका first main important point है, कि यह business को properly manage करने में मददगार साबित होती है, कौन? एकाउंटिंग, तो management needs a lot of information for the efficient running of the business, business को properly run करने के लिए, चलाने के लिए, management को timely information चाहिए होती है, तो ऐसी सारी की सारी information जो है, वो कौन प्रोबाइड करता है, accounting प्रोबाइड करती है, लेखांकन के द्वारा यह सारी की सारी information supply की जाती है, अब इससे management करती क्या है? देखो बहुत ही आसान है, planning करने में मदद मिलती है management को, decisions लेने में मदद मिलती है, और properly business में control करने में मदद मिलती है, now what do we mean by planning, decision making or controlling, देखो planning का मतलब क्या होता है, planning is something which we are doing in present, but we are doing it for the future, मतलब ऐसा कुछ concept है, ऐसे कुछ logics हैं या ऐसे कुछ decisions हैं जो हम present में ले रहे हैं, लेकिन ये है क्या, ये future के लिए, तो मतलब एक तरीके से it is thinking in advance, कि हम advance में सोच रहे हैं, कि हम आगे further future में क्या करेंगे, तो planning क्यों ज़रूरी है, देखो जैसे safe for example, आपका कोई business है, आपके business में आप sales check करते हो, ठीक हैं, आप accounting कर रहे हो, आपने check किया कि कितनी sales हो रही हैं, आपके products की कितनी नहीं हो रही हैं, आपने जब account books check की, तो आपको पता चला कि sales जो हैं, वो कम हैं, अगर कम हैं, तो ही आप future की policies बनाओगे न, कि हमें future में क्या करना चाहिए, कि जो हमारी sales आज कम हैं, वो जादा हो जाएं, increase हो जाएं, तो इसलिए management को plan करने में मदद कर रही है, क्या accounting information, बिल्कुल इसी तरीके से देखिए, हमारे पास next क्या है, decision making, अब इसमें भी क्या है, कि management को time पर decision लेना है, देखो एक business जो है, वो तभी काम्याब हो सकता है, जब वो अपने decisions time पर लेता है, customer को discount offer, अगर आप नहीं करोगे, तो कोई दूसरा कर देगा, तो आपका customer उसके पास चला जाएगा, तो इसलिए time पर decision लेना जरूरी है, तो इसलिए management जो है, उसे कैसे मदद मिलती है, मतलब जो information उसे accounting में मिलती है, उस information के जरीए, वो various decisions ले सकती है, जो कि उसके business के लिए फाइदे में हो, business के हक में हो, बिलकुल इसी तरीके से देखो, control करना भी जरूरी है, जैसे कहते हैं न, parents control करते हैं अपने बच्चे के activities को, तो बिलकुल इसी तरीके से जो management है, वो business को control करेगी, business में काम कर रहे हैं, लोगों की activities को उन्होंने क्या करना है, control करना है, तांकि अगर कोई इस तरह की activity है जो waste incur कर रही है या over spending देखो जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है तो उस पर उसको curtail किया जा सके उसे रोका जा सके तो इसलिए management को time to time information planning करने के लिए decision लेने के लिए और control करने के लिए accounting supply करती है अब देखते हैं कि हमारे पास next point कौन सा है in order to cover the advantages of accounting देखें next है provides complete and systematic record अब ये मुझे नहीं लगता कि मुझे समझाने की भी ज़रुरत है क्योंकि हमने meaning में भी समझा है कि it is an art of recording तो इसलिए जो accounting है वो business की हर transaction को properly record करने में एक systematic manner में क्योंकि हमने किया है na journal entries में हम क्या करते थे हम journal entries में chronological sequence के basis पर journal entries पास कर रहे हैं तो इसका मतलब date wise किस दिन क्या transaction हुई है हर एक transaction का with proof हर एक transaction का with proof अप प्रूफ क्या होंगे देखो वैसे तो मैं आपको hint बता चुकी हुई हूई हूँ पहले भी already लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ कि अगर आपने पहले वो journal entries related concepts अगर नहीं समझे हैं नहीं सुने हैं कि बिजनस ने किसी से भी interact किया कोई भी deal की कोई भी transaction की तो कोई ना कोई बिल मीमो कुछ सो तैयार हुआ होगा ना कोई voucher तैयार होगा अगर say for example आप clothes ready made garments buy करने जाते हो अगर किसी shop में तो वो shopkeeper आपको bill काट कर देता है ना तो बिलकुल इसी तरीके से जब business आपस में transactions क करते हैं या business किसी के साथ भी किसी भी customer के साथ transaction करता है तो एक copy of bill जो है एक copy of memo कहलो vouchers कहलो ये चीजें किसके पास रहती हैं business के पास भी रहती हैं तो उनके आधार पर systematically हर एक transaction का record तैयार किया जाता है business में record किया जाता है जिसमें हम पहला recording का step पढ़ चुके हैं जिसे journal entries क कहते हैं और इस तरहां से होता क्या है true and fair picture हमें पता चलती है business की business की activities क्या क्या perform हुई है मतला business ने क्या क्या activities perform की हैं तो इसलिए हमें एक complete और systematic record accounting की मदद से मिल सकता है बिल्कुल इसी तरीके से आगे देखिए मैं आपको hint provide कर चुकी हूँ कि हम business की financial positions को चेक करने के बिजनस के पता लगाने के लिए कि हमारा business profit earn कर रहा है या loss earn कर रहा है तो हम जब second part पढ़ेंगे अपने इस book का तो हमें पता चलेगा कि एक final accounts नाम का एक chapter है आप चाहे तो index में contents में check भी कर सकते हो आपको financial statements या final accounts नाम से एक chapter होगा उसमें कुछ नहीं है अगर थोड़े स pages open करकर देखोगे तो उसमें पता चलेगा उसमें profit and loss account नाम का एक खाता बनता है तो इसमें है क्या हमें जो accounting है वो ये पता लगाने में मदद कर रही है कि business ने अपनी activities से किसी भी accounting period के दौरान अब accounting period क्या होता है वो हमने हमारे concepts में conventions में ये चीज़ें समझी है कि वो 12 months का time period जो generally 1st April से शुरू होकर next year की 31st March तक चलता है या calendar year अगर कोई consider कर रहा है जो January से लेकर December तक चलता है जिसमें basically हम कहते हैं कि business की पूरी की पूरी life को हम 12-12 माईनों में बांट कर चेक करते हैं time to time की हमारा business profit earn कर रहा है या loss suffer कर रहा है तो इसलिए यह देखो यहाँ पर भी आपको profitable loss account का जिक्र है तो ये account हमें disclose करता है हमें ये information provide करता है कि whether the business is earning the profit or it is suffering the loss तो ये information आगे फर्दर जो हमने last हमारी वीडियो में discuss किया था different users of accounting information तो उनके लिए ये एक useful information साबित होता है तांकि various interested parties अपने decisions ले सकें तो मुझे उमीद है कि आपने last video भी जरूर देखी होगी अगर नहीं देखिए तो please जल्दी से जरूर चेक कीजिए आपको links जरूर इस video की description box में भी मिलेंगे देखिए next plus point accounting का क्या है information regarding financial position ये भी आपको पहले बताया गया है financial position का मतलब होता है कि हमारी assets कितनी हैं और हमारी liabilities कितनी हैं अब फिर से मैं कहूंगी कि अगर आपने accounting equation से related concepts से समझे हैं तो हमने उसमें balance sheet नाम का एक concept पढ़ा था और ये balance sheet ही है फिर से एक चीज़ और कहूंगी कि final accounts मैंने financial statements आपको का है ना उपर वाले point में देखने के लिए तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि profit and loss account के बाद balance sheet नाम की भी एक चीज़ बनती है और ये balance sheet बिलकुल उसी तरीके से बनती है जैसे हमने accounting equation के case में समझा हैं कि assets एक साइट पर record की जाती हैं now we know हमने terminologies के concepts भी cover की हैं assets क्या होते हैं हमें बता हैं और हमने liabilities और capital के ये बारे में भी समझा है थो हमें ये दोनों चीज़े भी पता हैं कि क्या होती है तो simple सी बात कि एक business की financial position क्या है कितनी उसकी वो चीज़ें हैं इस पर उसका हक नहीं है बलकि उसकी देंधारियां जो उसने बाहर वालों को या जो business man है मतलब जिन्होंने capital invest की है एक तरीके से हम कहेंगे जो उनकी internal liability है business की internal liability है क्योंकि business entity concept यही कहता था न कि business अलग है और business man अलग है तो इसलिए ये liabilities और capital की position और assets की position हमें हम एक तरीके से financial position accounting की मदद से पता चलती है Now coming to the next point it enables comparative study अब comparative क्या होता है comparative का मतलब होता है comparison करपाना तुलना करपाना तो accounting information देखो मान लो मैंने 2014 में कोई business start किया 15 भी निकल गया 16 भी निकल गया 17 भी निकल गया 18 now it's 20 ठीक है तो कितने साल बीट गए क्यों ना मैं compare कर कर देखो कि जब मैंने start किया था तो क्या position थी क्यों ना मैं अपने last year के साथ comparison कर कर देखनू कि मैंने कुछ improvement किया या नहीं जैसे आप अपने last year के आपने 10th में जो score किया obviously है कि आप चाहोगे ना कि मैं 12th में 12th के boards में मैं उससे भी higher score करू तो what you are doing आप comparison कर रहे हो ना तो बिलकुल इसी तरीके से यहाँ पर क्या होता है कि जब हम business की हर एक transaction का systematic record रखते हैं हमें पता है कि हमने पिछले साल कितनी cost incur की थी हमें पता है कि पिछले साल कितने expenses bear किये थे तो मतलब हम पिछले सालों की informations को आपस में compare कर कर देख सकते हैं या यूं कहलो कि current year के साथ last year या किसी और business के साथ हम comparison कर कर देख सकते हैं कि हमारी position यह है और हमारे जैसा ही business करने वाला एक दूसरा competitor जो है उसकी position यह है तो इस तरीके से अगर हम comparison करेंगे तो हम timely और कुछ important decisions अपने business के लिए wisely ले सकते हैं judicially मतलब wisely ले सकते हैं सोच समझ कर decisions ले सकते हैं तो मुझे उमीद है कि यह point भी आपको समझ में आगे अब हम देखते हैं next point which is helpful in the assessment of tax liability now again I would like to say कि हमने different branches of accounting पड़ी है हमने देखा financial accounting है management accounting है cost accounting है social responsibility accounting था and जो मैंने अभी तक नहीं बूला वो कांसा था tax accounting तो basically यहाँ पर इस point में हमें क्या बताया जा रहा है कि हम हर एक systematic recording कर रहे है जब हम properly अपने accounts को records को maintain करेंगे तो यह किस तरह से मदद करेगा एक business को या एक firm को ये एक firm को या एक business को tax की calculation करने में मदद करेगा GST कितना बनता है income tax हम पर कितना बनेगा ये calculations करने में मददगार साबित होता है अगर हम proper records रखेंगे तो taxation authorities जब हमारे उपर tax की calculations करेंगे तो उनके लिए भी फायदे मन साबित हो जाएगा क्यों एक तरीके से हमारी reputation भी बनेगी अगर हमने proper systematic records सारे रखे हुए होंगे प्लस हमें भी कहीं हम tax ज़ादा ना पे कर दे या अगर कहीं कोई deduction claim करनी है होता है ना छूट भी मिलती होती है कि अगर हम यहाँ investment करे यहाँ saving कर दे यह कुछ concepts हैं जो अगर आगे commerce subject कोई pursue करोगे तो आपको और जादा clear होते चले जाएंगे पर हाल फिलहाल के लिए अभी आपके लिए इतना ही जानना काफी है कि taxation liabilities की assessment करने के लिए मतलब कितना amount of tax आपको pay करने की जरुवत है उसके लिए जरूरी है आपके records को properly checked करकर एक सही amount of tax पता लगा सकती है जो की आप पर charge किया जाना चाहिए आपके business पर charge किया जाना चाहिए तो मुझे उम्मीद है कि यहां तक के points आपको clear होंगे so moving on to the next point देखे next point है evidence in legal matters evidence का मतलब क्या होता है evidence का मतलब होता है proof legal matters legal matters मतलब अगर कभी इन case अगर आपकी firm पर या आपके business पर कोई case हो जाता है मतलब मालो legal case हो जाता है तो उस case में अगर आपने business के proper records maintain किये हुए हैं तो आपके द्वारा maintain की गई वो accounting information वो books of accounts क्या होंगी वो सारे के सारे documents आप evidence के तौर पर court के सामने पेश कर सकते हों ठीक हैं अब वो कब पेश करोगे जब आपने properly record किया होगा maintain कियोंगे accounts अगर record ही नहीं करोगे अगर properly maintain ही नहीं करोगे तो आप अपने हक में कोई सबूत पेश नहीं कर सकते हों नेक्स देखें नेक्स पॉइंट आपके पास क्या है facilitates the sale of business if a business entity is being sold the accounting information can be utilized to determine the proper purchase price देखो आपको पता है ना कि कई बार आपने सुना भी होगा कि business बेच दिया या firms का merger हो गया आपस में जुड गई हैं या एक business ने दूसरे business को take over कर लिया basically ये movies में या आपने daily soaps में ऐसा कुछ concept सुना होगा ना तो basically एक business की भी एक sale value होती है और उस sale value के आधार पर ही कोई दूसरा business उसे take over करता है तो वो business entity अगर बिक रही है तो किस आधार पर पता लगाया जाता है कि उसका proper price क्या है उसकी accounting information के आधार पर ही पता लगाया जाता है कि उसका proper purchase price क्या है assets, liabilities को compare करकर जितने भी profits या losses हैं या expenses और incomes हैं उनके comparison के आधार पर ही पता लगाया जाता है कि एक business का अगर sale करना पढ़े कभी business को तो उस case में उसका proper purchase price क्या है बिलकुल इसी तरीके से देखिए next point जो हमारे पास plus points में है advantages में है वो है helpful in raising loans देखो इसको explain करने के लिए मैं आपको कहूंगी कि जो मैंने आपको parties interested वाला concept करवाया था आप थोड़ा सा उसको दिमाग में लेकर आईए आपको म creditors के case में यही चीज़ बताई थी ना कि एक business को loan देते वक्त जो banks है या other financial institutions है वो credit worthiness चेक करना चाहेंगी ना कि क्या हमें principal amount भी हमारा वापिस मिलेगा क्या मुझे time per interest की payment होगी या नहीं होगी तो वो कैसे पता लगाती है वो business की financial information के आधार पर ही accounting information के आधार पर ही अगर suppose करो आपके last year के accounts चेक करकर वो देखे और उसमें उसको दिख रहा है कि हाँ ये बंदा time पर सारे के सारे interest जो हैं उसकी payment कर रहा है तो उन्हें surety होगी ना कि हाँ हमें भी हमारी interest की payment दे देंगे तो इसलिए accounting information बहुत मददगार साबित होती है जब भी किसी bank से या क क्या करती है screening करती है मतलब एक तरीके से checking करती है किस चीज की checking करते है हमारी different financial statements की देखो ये आपको नाम अब लिखा हुआ आगया final account जिसका मैंने अभी अभी पिछले कुछ points में जिक्र भी किया था तो basically simple सी बात आपको अभी इन statements के बारे में नहीं पता लेकिन आप systematic records maintain किये जाते हैं एक business के द्वारा उन records के आधार पर ही उन records को ही check करकर मतलब आपकी पिछली performance देखकर सिंपल सी बात आपके business की पिछली performance देखकर ही जो banks हैं वो ये decisions लेते हैं कि आपको loan देना चाहिए या नहीं ठीक है अब अगर मैं बात करूं in points की देखो in points पर मैं ए बात हो तो मैंने objectives को explain करते हुए भी लगाया था अगर आपने वो video देखी है तो ये जो सबसे पहले 11th point है ये हमें plus one में ही cover हो जाएगा helpful in the prevention and detection of errors and frauds ये जब हम trial balance का concept पढ़ेंगे तब हमें ये point समझ में आ जाएगा कि ये कैसे फाइदा है accounting में लेकिन जो ये आपके पा आस partnership accounts है ये जब आप plus two में partnership accounting पढ़ोगे तो आपको जादा बेटर तरीके से समझ में आएगा कि admission of a partner का मतलब क्या होता है retirement का मतलब क्या होता है वैसे तो आपको normal से मतलब पता है कि बही admission क्या होता है retirement का मतलब क्या होता है death का मतलब क्या होता है लेकिन simple सी बात कि जब भ तो आपको पता है ना, Soul Tradership का मतलब पता है, क्या होता है, Partnership का मतलब क्या होता है, जब 2 या 2 से जाधा लोग, आपस में मिलकर, आपस के लिए, और एक तरीके की एक Economic Activity Undertake करते होते हैं, जिससे वो Profit कमाते हैं, और उस Profit को फिर एक Particular Ratio में बांट भी लेते होते हैं, तो उसे हम एक partnership former business normal language में बोल देते होते हैं, तो partnership accounting में भी partnership के अंडर भी different accounts की maintenance होती है तो वो accounts की maintenance की जरूरत जब कोई नया partner आता है तब भी बढ़ती है जब कोई partner retire होता है तब भी बढ़ती है, जब किसी partner की in case death हो जाती है तब भी बढ़ती है, तो उसमें कौन मददगार साबित होता है, basically accounting records जो है, वो सारी की information provide करते हैं और उस वक्त ये admission के time, retirement के time, और death of a partner के time, क्या treatments देनी चाहिए, या एक firm को बंद किया जा रहा है, अगर dissolute किया जा रहा है, मतलब बंद किया जा रहा है, तो उस case में कौन कौन से खाते बनने चाहिए, ये सब proper record हम accounting के under, accounting की मदद से partnership में कर सकते हैं तो मुझे उमीद है कि advantages of accounting आपको जरूर समझ में आ गया देखिए, अब अगर मैं limitations के बारे में बात करूं कि accounting में कमियां कौन कौन सी हैं, तो मैं सबसे पहले आपके साथ फिर से वही बात discuss करूंगी, कि मैं limitations के कुछ points installment basis पर cover करूंगी, तो देख सकते हो आप कि मैंने first point पर किसी तरीके का कोई mark नहीं लगाया है, तो इसलिए ये एक start point है, इसको मैं forward future में cover करूंगी, अभी फिलहाल इसे at present cover नहीं करूंगी, लेकिन अगर हम discuss करें, कि limitations of accounting में क्या है, तो देखो as discussed above, accounting provides information about the profitability and financial soundness of a concern to the owners and other interested parties की जिन जिन को भी accounting information की जरुवत होती है, उन्हे time पर information provide करती है accounting, चाहे वो profitability से regarding information supply करना हो, या business की financial position बताने का concept हो, मतलब assets और liabilities बताने का point हो, in addition, it provides various other valuable information also, जैसे tax, कितना होगा, कितना नहीं, इस तरहां की information भी supply की जाती है, लेकिन, however, accounting has certain limitations, which must be kept in mind, while using such informations, लेकिन, accounting की information का, इस्तमाल करते वक्त, हमें, कुछ ऐसी बातें, जो accounting की limitations के under cover होती है, उन्हें जरूर धियान में रखना चाहिए, जिसमें से, सबसे, पहला point नहीं, मैं second point discuss करूंगी, based on accounting concepts and conventions, देखो, मैं फिर से कह रही हूँ कि मैंने ये point सिरफ for the time being skip किया है, मैंने ये नहीं किया कि मैं ये point आपको करवाऊंगी ही नहीं, मैंने for the time being इसे एक बार छोड़ा है, star लगाया है, cover करवाऊंगी, जरूर करवाऊंगी, second point है, based on accounting concepts and conventions, देखो, हम ये cover कर चुके हैं topic, हमने accounting के कुछ principles, कुछ concepts पढ़े हैं, जैसे going concern concept पढ़ा था, business entity concept पढ़ा था, अब अगर जिन बच्चों ने अभी तक वो concepts और conventions नहीं समझे हैं, तो I request you कि please जरूर जरूर वो check कीजिए, आपको कुछ concepts में से यहाँ पर सिरफ दो concepts के बारे में, दो concepts और एक convention के बारे में, एक example की form में explain किया गया है, देखो, simple सी बात यहाँ पर यह है, बिना concepts के, बिना उन basic rules के accounting कुछ नहीं है, तो accounting totally उन concepts पर, उन conventions पर आधारित है, accounts are prepared on the basis of the number of accounting concepts and conventions, hence, the profitability and the financial position disclosed by it may not be realistic, क्यों, क्योंकि उन concepts में कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमी है, यह देखो, यह जो historical concept, cost concept आपको बता रखा है, यह आपके limitations में एक और point बनाकर भी cover किया हुआ है, लेकिन हम इसे यहीं पर समझ लेते हैं, कि यह क्या है, देखो, जब मैंने आपको historical cost concept करवाया था, तब मैंने आपको क्या समझाया था, मैंने आपको समझाया था, कि हम कोई भी fixed assets अगर purchase करते हैं, उसे अपनी books of accounts में record करते हैं, तो हमने उसे कितने का खरीदा है, हम उसे उस amount पर record करेंगे, ना कि उसकी market में कितनी value है उस पर record किया जाएगा जैसे, suppose कीजिए मैंने अभी अभी कुछ time पहले आपको एक example दी थी, मानलो मैंने 2014 में business start किया था तो मैंने 2014 में मानलो plant लगाया था अपनी factory में, या यूं कहलो अपनी factory में कोई machinery लेकर आई थी मैं, ठीक है, अब वो machinery मैंने उस वक्त 10 लाग की मानलो खरीदी थी, कब खरीदी थी 2014 में, ठीक है 2014 में मैंने कितने की machinery खरीदी थी 10 लाग की अब आज 2020 में मानलो वही machinery जो है, वो 20 लाग की है डबल होगी डबल होगी न, लेकिन मैं अपनी books में जो value दिखा रही हूँ, किसकी machinery की, वो 10 लाग के accordingly ही चल रही है, 10 लाग पर कुछ value उसकी कम हो गई होगी, जैसे जैसे हम किसी चीज़ को use करते जाते हैं, तो वो चीज़ पुरानी होती जाती है न, जैसे आपने car खरीदी हो, car को जैसे जैसे purchase use करते जाओगे, उसके tire घसेंगे, या उसको जैसे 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 और use करोगे, paint खराब होगा, तो एक तरीके से जैसे जैसे हम चीज़ों को, assets को use करते जाते हैं, तो उनकी value में कम ही आती चली जाती है, तो जो 2014 में मैंने 10 लाग की खरीदी थी, उसकी value आज 10 लाग नहीं है, 10 लाग से कम हो गई है, लेकिन अगर मैं उसी machinery की आज की date में 2020 में market value देखूं, तो वो market value कितनी है, 20 लाग, लेकिन मैं record कितने के इसाब से कर रही हूं, 10 लाग के इसाब से, जो की एक history है आज की date में, बीच चुका है ना, ये time period, तो इसलिए this means that the fixed assets are shown on their cost and not at their market value, the value realized on their sale may be more or less than the value stated in the balance sheet, तो जब हम ऐसी assets को अगर बेचते हैं, तो उनकी जो value realize होगी, scrap value या जो भी realizable value होगी वो ज्यादा भी हो सकती है, और वो कम भी हो सकती है ठीक है, तो similarly बिलकुल इसी तरीके से एक और example, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, true picture तो नहीं show कर रही ना, मेरी accounting information market में उसकी कुछ और value है लेकिन मेरी books of accounts, कुछ और information, show, reveal कर रही है, बिलकुल इसी तरीके से रेखो, एक और example जो आपको यहाँ पर बताई गई है, वो बताई गई है, convention of conservatism के आधार पर ये जब conservatism वाला concept हमने समझा था, तो हमने क्या समझा था, कि जितने भी हमारे losses होते हैं, हम उन्हें record कर लेते हैं, अगर वो अभी हुए नहीं है, future में होने वाले भी हैं, तो भी, जब मुझे पता चल गया, कि मेरा नुकसान होने वाला है, मैं उसे तभी record कर लूँगी, चाहे अभी नुकसान हुआ है, चाहे नहीं हुआ है, लेकिन लेकिन फाइदों के केस में, इंकम्स के केस में हमने क्या किया था, हमने ये पढ़ा था, कि फाइदे जब तक हमें realize नहीं होते, तब तक हमने उन्हें record नहीं करना है, तो losses को तो हमने record कर लिया, चाहे वो future के हैं, लेकिन इंकम्स को हमने अभी तक record नहीं किया है, वो भी तो है ना, इंकम्स भी तो मिलेगी ना हमें, तो इंकम्स को ignore कर देना, सिरफ losses को ही consider कर लेना, ये हमें, हमारी accounting की information जो है, वो सही नहीं बता रहे हैं, क्योंकि उस case में, हम अपने नुकसानों को show करकर, अपना मुनाफ़ा तो कम show करते जाएंगे, कि ये भी मेरा expense हो सकता है, ये भी मेरा expense हो सकता है, तो मेरे पास तो कम profit बच रहे हैं, लेकिन अगर हम दूसरी side पर देखें, profit बढ़ाने वाली चीज़ को, यानि कि income को, तो हम ignore कर रहे हैं, तो that is why, कि ये जो accounting information होती है, वो कुछ accounting concepts और conventions पर based है, उनके इलावा कोई वजूद नहीं है, अगर हम accounting information का सही तरीके से, अगर हम ये पता लगाना चाहें, कि ये हमें सही results दे रही हैं के नहीं, तो ये हमें बहुत हद तक, एक तरीके से wrong results दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, क्योंकि एक तो market में value कुछ और है, लेकिन हम कुछ और show कर रहे हैं, तो हमें true and fair picture नहीं पता चल रही है, बिल्कुल इसी तरीके से losses को record किया जा रहा है, लेकिन incomes को नहीं record किया जा रहा है, तो फिर से हम सारी information record नहीं कर रहे हैं, अब अगर हम बात करें, incomplete information किस तरहां से accounting की limitation है, accounting statements provide only the incomplete information, because जो actual profit या loss है business का, वो तो जब business खतम होगा, बंद होगा तब ही बता चल सकता है, उससे पहले तो नहीं बता चल सकता है, तो इसलिए ये एक तरीके से complete information नहीं है, ये एक incomplete information ही है, क्यूंकि business going concern है, हमें नहीं पता कि business 10 साल चलेगा, 15 साल चलेगा, कि lifetime चलता रहेगा, PD दर PD चलता रहेगा, तो इसलिए accounting treatments जो हैं, वो हमें actually सही profit या loss नहीं बता रही है, क्योंकि मानना ये है कि सही profit या loss जो है, या actual profit और actual loss जो है, वो हमें तब ही पता चल सकता है, जब वो activity पूरी तरह से close हो चुकी हो, लेकिन जब close ही नहीं हुई है, तो सही profit या सही loss कह पाना गलत होता है, next अगर मैं बात करूँ, तो next point है, omission of qualitative information, अब देखो मैं यहाँ पर आपको कहूंगी, कि अपने mind में accounting की definition लेकर आईए, जिसमें हमने कहा था, which are of financial character at least, इसमें सिरफ वही transactions record की जाती है, जो financial nature की है, जो quantitative nature की है, तो इसका मतलब managers बदल रहे हैं, business की reputation क्या है, क्या employees के या management और labor के आपस में, जो relation है, वो caudal है, मतलब peaceful है, लड़ाई जगड़े तो नहीं हो रहे हैं, कहीं किसी तरीके की कोई हरताल तो नहीं हो रही है, तो इस तरहां के concepts जो हैं, जो की qualitative हैं in nature, ये हम money में express नहीं कर सकते हैं, तो इस लिए इस तरहां के qualitative aspects को completely omit कर दिया जाता है, skip कर दिया जाता है, ignore कर दिया जाता है, जबकि ये बहुत important role play करते हैं, देखो, आप अपने business की reputation के आधार पर, अपने product को higher price पर बेच सकते हो, बेचते हो ना, बेच सकते हो ना, अगर बेच पास पा रहे हो, तो आप ज़्यादा profit कमा रहे हो, लेकिन आप इसको फाइदे की form में record नहीं कर सकते हो, तो इसलिए मुझे उमीद है कि ये qualitative information वाला concept भी आपको समझ में आ गया, एक दो points और हैं, जल्दी से वो भी देख लेते हैं कि limitations के क्या है, देखे next point फिर से वही है historical cost वाला, जो मैं already आपको explain कर चुकी हूँ, तो इसलिए इससे मैं दुबारा से अब यहाँ पर explain नहीं करूँगी, बस simple सी बात तो ये है कि historical concepts के आधार पर, या historical cost के आधार पर, जब हम accounts में, books of accounts में, हमारे assets की recording करते हैं, कोई price level change आ रहा है, मतलब market में assets की value में कितने बड़े बड़े changes आ रहे हैं, जब हम उन changes को record नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब हमारी जो balance sheet है, वो true financial position नहीं बता रही है, अब देखिए एक और point है, मैं फिर से इस पर star लगा रही हूँ, और मैं फिर से कह रही हूँ कि ये for the time being मैंने छोड़ा है, लेकिन हम आगे चल कर इसे जरूर करेंगे, अब मेरे पास एक और point है, last point है जो limitation का, ये है unsuitable for forecasting, देखो कुछ-कुछ ये point, historical cost पर ही आधारित है, या एक और concept अगर मैं कहना जाहूँ, हम financial accounting अगर कर रहे हैं, मतलब अगर हम हमारी books of accounts में, हमारी business transactions को record कर रहे हैं, तो जब कोई transaction हो जाती है, उसके बाद हम record करते हैं न, हमने sale कर दी, तो उसके बाद हमने recording की न, हमने purchase कर ली, तो उसके बाद हमने recording की न, तो इसका मतलब recording past events की हो रही है, future के events की नहीं हो रही, और forecasting का मतलब क्या होता है, forecasting एक ऐसा term है जो planning से ही related है, जिसमें हम future से related हमें क्या activities perform करनी है, future में हम क्या strategies अपनाएंगे अपने business को लेकर, basically forecasting future से related है, तो इसका मतलब जब हम हमारे financial accounts past के आधार पर बना रही है, past information क्यों ही record कर रहे हैं, तो how can we think of something to be done in future, जिस चीज़ को हमने future में करना है, उसके बारे में हम कैसे सोच सकते हैं फिर, वो past के आधार पर किस तरह से सोची जा सकती है, कि हम यह attempt करेंगे, क्यों क्योंकि market में तो continuous changes आते रहते हैं, चाहे वो firm की policies आजाएं, चाहे वो competitor level आजाएं, मतलब नया competitor आ गया, तो हमें थोड़ी ना पहले से पता है, जब आएगा तभी पता चलेगा ना कि नया competitor market में आ गया है, बिलकुल इसी तरीके से demand of the product में changes आ सकते हैं, अब जैसे covid-19 के cases को देख लो, एकद से लोगों ने storage करना शुरू कर दिया था, तो वो demand पे एकदम से बहुत असर पड़ा था, continuous changes आये थे, अब जैसे जैसे lockdown या unlockdown का ये concept चल रहा है, तो उस cases में हमें market में जो पहले demand हुआ करती थी, उसके comparatively fluctuations देखने को मिल रही है, तो as such the financial analysis based on past events, अगर हम अभी भी forecasting past events के आधार पर करें, तो वो हमारे लिए फाइदेमन साबित नहीं हो सकती है, क्योंकि forecasting future से related है, और हम जो हमारी books of accounts में recording कर रहे हैं, वो past के आधार पर कर रहे हैं, future के आधार पर नहीं कर रहे हैं, तो मुझे उमीद है कि आज का जो मेरा session था, जिसमें मैंने आपको advantages और कुछ limitations accounting की cover करवाई हैं, यह आपको जरूर समझाई होंगी, जरूर यह session आपको अच्छा लगा होगा, hoping for your positive response, kindly subscribe the channel, अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, bell icon जरूर प्रेस कीजिए, share कीजिए videos को, like कीजिए videos को, do comments also, thank you so much for watching and have a nice day.